और वहीं किसानों की एकता को देखकर यह भी कहा जा सकता है कि वो किसी भी हाल में पीछे हटने वाले नहीं हैं। आंदोलन में बैठे कुछ लोग अपने परिवार के सदस्यों को भी खो चुके हैं, लेकिन उनका आंदोलन बदस्तूर जारी है। सिंघु बॉर्डर से शुरू हुआ आंदोलन जगह जगह फैल चुका है। गाजियाबाद को दिल्ली से जोड़ने वाले गाजीपुर बॉर्डर पर भी किसान डटे हुए हैं। गाजीपुर बॉर्डर पर किसानों से बात की हमारे संवाददाता जतिन गोस्वामी ने।
साल 2021 का पहला दिन, लेकिन Kisan Andolan का सैंतीसवां दिन। 4 जनवरी को क्या बात बन पाएगी? किसान इसी बात पर लगातार मंथन कर रहे हैं और सरकार को भी मंथन करना है। मैं दिल्ली यूपी की सीमा गाजीपुर बॉर्डर पर मौजूद हूं और आज भी किसान लगातार डटे हुए हैं, क्योंकि आज दिल्ली एनसीआर में कोहरे और सर्दी का दोहरा अटैक हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि वो अलाव यहां पर ताप रहे हैं और अलाव का एक बड़ा सहारा है, क्योंकि सड़क पर रातें और दिन गुजारना, वो भी तब जब कोहरा हो और तापमान जो है वो तीन डिग्री से नीचे चला गया हो, आसान नहीं होता है। सीधे किसानों से यहाँ पूछेंगे, ये बताइए जी सैंतीसवां दिन और नए साल का पहला दिन कैसे बीत रहा है? नए साल का पहला दिन
ऐसा है, दिन तो भाई घर से बाहर गलती बीतता है, घर से बाहर कोई भी आदमी रे को रहा है, घर वालों को भी चिंता हो रही है किसानों की, लेकिन किसानों का प्रण है। तीस तारीख में वार्ता हुई थी, किसानों को उम्मीद थी और देश को भी उम्मीद थी। इस, इस, इस आंदोलन से देश का बच्चा बच्चा, गांव का एक एक बालक जुड़ गया है। हर आदमी उम्मीद कर रहे थे कि सरकार हमारी मांगे माने, और लेकिन सरकार ने अब बाद वाली दो मांगे मानी है।
चार साल को चार तारीख को बात बनेगी क्या?
चार तारीख को उम्मीद है, हम तो कह रहे हैं भगवान सुदबुद्धि दे इस सरकार को और चार तारीख को किसानों की मांगे माने, दिल्ली के लोग भी राहत लें, जवान हमारे हैं, जवान हम किसान के साथ जवान वो भी हमारे बेटे हैं, वो भी राहत लें और किसान भी अपने घर जाए। भाई सरकार से मांग थोड़ी रहे हैं कुछ हम।
तो नए साल पर घर को मिस जरूर कर रहे होंगे।
नहीं, हर आदमी घर से बाहर एहसास होता है, बच्चों में जो आदमी नहीं रहता है, लेकिन हम तो ये कह रहे हैं चार तारीख को सरकार माने। सरकार से हम कोई पैकेज नहीं मांग रहे, कोई आर्थिक नहीं मांग रहे। इस सरकार ने ये कही थी डॉक्टर स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के अनुसार किसानों को भुगतान देंगे, उससे हमारा लागत का पचास परसेंट बढ़ा के डेढ़ सौ परसेंट देना पड़ता है, सौ परसेंट का।
तो आपको क्या लगता है कितने फीसदी बात बन गई है?
मेरे हिसाब से तो पच्चीस तीस फीसदी बात बनी है।
पच्चीस तीस फीसदी बात बन गई। और किसानों से पूछेंगे, बाबूजी बुजुर्ग किसान बहुत ज्यादा हैं इस आंदोलन में, ठंड भी बहुत ज्यादा है, लेकिन जिस तरह से जो तापमान गिर रहा है और किसानों के आंदोलन का पारा चढ़ रहा है।
इस इस आंदोलन में बुजुर्ग, बच्चे, बड़े, छोटे, सारे गांव में रहने वाले और यहाँ धरना पर सारे लोग जुट चुके हैं और उनको यही है कि नए साल में इस सरकार की बुद्धि सही हो जाए और ये हमारा काला कानून है इसको वापस ले ले सर।
आपका नया साल सड़क पर बीत रहा है, बहुत घर को भी, फैमिली को भी, अपने परिवार को भी कहीं ना कहीं मिस कर रहे हैं।
ना हम लोग तो यहाँ हैं ही, हमारे परिवार वालों को भी ये ऐसा महसूस हो रहा है कि हमारे सारे लोग हमारे पास होते हैं आज नए साल में, मगर हमारे खिलाफ जो काले कानून है इसको लेकर हम लड़।
तो घर वाले और परिवार वाले साथ होते तो बहुत अच्छा होता। उधर एक तस्वीर दिखाऊं, देखिए जो किसान है उनके हाथ में चाय का प्याला है और ठंड वो इससे दूर भगाने की कोशिश कर रहे हैं और ये वो कह रहे हैं कि भले ही ठंड कितनी हो लेकिन किसान को महसूस नहीं होती, किसान को सिर्फ वो महसूस हो रहा है जो उनके साथ कृषि कानून बनाकर हुआ है और वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो ये कृषि कानून है वो वापस लिए जाएं। अंत में एक बार तस्वीर में आपको किसानों के साथ साथ उधर जवानों की भी एक बार दिखाने की कोशिश करूं तो जो जवान हैं वो भी अपनी ड्यूटी पर लगातार बैठे हुए हैं और किसी तरह से वो भी ठंड से बचने के उपाय तलाश रहे हैं। कुल मिलाकर दिल्ली यूपी की तमाम सीमाओं पर इसी तरह से चाक चौबंद सुरक्षा व्यवस्था के बीच किसान अपनी मांग को लेकर बैठा हुआ है। देखना ये होगा कि 4 जनवरी को क्या बात बनेगी और क्या जो किसान लगातार सैंतीस दिनों से यहां पर डटा हुआ है वो वापस अपने घर जा पाएगा। गाजियाबाद से जतिन गोस्वामी, इंडिया न्यूज।